हाय एवरीवन, तो भाई फटाफट गाड़ी में हमारे साथ बैठ जाओ क्योंकि आज हम बहुत ही प्यारे सफ़र पे जाने वाले हैं। हम माँ काली के एक मंदिर जाएंगे जो कि है Kalesar Jungle के बीचों बीच। रास्ते में कुछ गौ माता मिली, उनको हाय बोलते हुए हम चले। और जैसे कि आपको पता ही है कि YamunaNagar से थोड़ा सा भी बाहर आ जाओ ना तो बिल्कुल आप नेचर के बीचों बीच आ जाते हो, इतनी प्यारी सीनिक ब्यूटी मिलती है। ये सब देख के मज़ा ही आ गया। ऊपर से था बारिश वाला मौसम। अब देखो हम कैसे जंगल के बीचों बीच आ गए हैं। रास्ता तो रास्ता था ही नहीं भाई, कच्चा रास्ता था बिल्कुल। वैसे तो ये जंगल है लेकिन जंगल के बीच में एक छोटा सा गांव बसा हुआ है। गांव का नाम है कोलर, जो कि पड़ता है हिमाचल प्रदेश के अंदर। तो जंगल का रास्ता आप देख लो भाई कैसा है। गाड़ी थोड़ मतलब पूरी पूरी गाड़ी का ही रास्ता था, सामने से कोई आ जाता तो फिर भाई गाड़ी साइड में लगानी पड़ती। और साइड में ज़रा ना एक बार आप यहाँ से देख लो, यहाँ पे ना कुछ समय पहले एक लाइन लैंडस्लाइड हुई थी और लैंडस्लाइड में पूरी देखो एक अभी आप यहाँ पर देखना, लैंडस्लाइड हुई थी और यहाँ पे नीचे पत्थर लगा के खाई से बचाने के लिए कि कोई व्हीकल खाई में ना गिर जाए, ऐसे पत्थर लगा के रोक रखा है। ऐसे तो भाई हम रास्ते पे निकले थे। बहुत ही एक्साइटिंग मज़ेदार सफ़र था। ऊपर से बारिश वाला इतना प्यारा मौसम था ना, उसने चार चांद लगा दिए हमारी जर्नी पे। तो फटाफट से मैं वापस आता हूँ और आपको बताता हूँ कि हम लोग जाने वाले हैं एक माँ काली के मंदिर। देखो ज़रा ये मंदिर बिल्कुल जंगल के बीचों बीच, सुनसान, एकदम शांति और जानवरों की आवाज़ आ रही है आसपास से। आज क्योंकि शनिवार था और काफ़ी लोग आए हुए थे क्योंकि काली माता का मंदिर है। तो बिना किसी देरी के सबसे पहले आपको मेन मंदिर के दर्शन करा देता हूँ, जहाँ पे आपको माँ काली का स्वरूप देखने को मिलेगा। बहुत ही वाइब्रेंट एनर्जी थी यार यहाँ की। मतलब आप खुद सोचो ना कि एकदम घना जंगल, बारिश वाला मौसम और बीचों बीच माँ काली का मंदिर। और मंदिर में जैसे ही घंटी बजती है और आसपास का माहौल इतना शांति भरा है कि मंदिर की घंटी बजते ही चारों तरफ आवाज़ गूंज जाती है। अब बिना किसी देरी के सबसे पहले आप माता के दर्शन कीजिए। माता के दर्शन करते ही बहुत ही आनंद महसूस हुआ। आमतौर पर अगर आप माँ काली के किसी भी मंदिर में जाओगे तो आपको थोड़ा डर लगता होगा, बट यहाँ की एनर्जी बहुत ही पॉजिटिव थी। तो सबसे पहले हमने माँ का आशीर्वाद लिया और माँ का आशीर्वाद लेने के बाद हम मंदिर में आगे बढ़े और अगला मंदिर जो था वो था काल भैरव का मंदिर। हमने काल भैरव के मंदिर में माथा टेका और माथा टेकने के बाद, उनका आशीर्वाद लेने के बाद हमने मंदिर की की एक परिक्रमा। परिक्रमा तो हमने कर ली थी, बट अभी भी कुछ लग रहा था कि यार कुछ मिसिंग है। तो इतने में पंडित जी ने हमें कहा कि भाई माता का लंगर लगा है, आप लंगर खाए बिना मत जाना। तो हम भाई सीधा फटाफट गए और लाइन से बैठ गए लंगर खाने के लिए। लंगर में बनी थी दाल चावल हलवा पूरी, और किसे ना मज़ा आता कि माता का प्रसाद खाएं। आप खुद देखो कि इतने घने जंगल के बीचों बीच बैठ के आप लंगर खा रहे हैं और माता का प्रसाद आप ग्रहण कर रहे हैं, इससे अच्छी बात ही क्या हो सकती है।
अभी हम इस खूबसूरत मंदिर की बात कर रहे हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कौन-कौन इस बेहतरीन सुंदर खूबसूरत जगह के बारे में जानता था और क्या आपको पता था कि ये YamunaNagar के इतनी पास है। मुझे लगता है YamunaNagar वालों को खुद भी नहीं पता होगा कि भाई उनके आसपास कितनी अच्छी अच्छी जगहें बसी हुई हैं। तो मंदिर के कंप्लीट दर्शन करने के बाद हम जैसे आए थे वापस वैसे ही जाने लगे। जंगल के रास्ते से आए थे और जंगल के रास्ते से ही वापस जाने लगे, पर इस बार हमने उल्टा रास्ता लिया। डैडी ने हमें बताया कि वापस आते हुए रास्ते में लोहगढ़, जो कि एक बहुत पुराना लोहगढ़ साहब गुरुद्वारा है, जो कि एक आयरन फोर्ट है, ये गुरुद्वारा सन 1620 में गुरु हरगोबिंद सिंह जी की डायरेक्शंस पे बनाना शुरू किया गया था। तो आप देख सकते हैं हमारे YamunaNagar की कितनी रिच हिस्ट्री है, कितना रिच कल्चर है। इस रोड पे जिस पे हम अभी चल रहे हैं, इससे सिर्फ 3 किलोमीटर ही हमें अंदर होना है और लोहगढ़ साहब फोर्ट आ जाएगा। और अगर हम थोड़ा आगे चलते रहेंगे तो आपको याद होगा कुछ समय पहले मैं आदबद्री और केदारनाथ मंदिर गया था, वो भी इसी रोड पे पड़ता है। अगर आपको वो वीडियो देखनी है, वो व्लॉग देखना है, वो 2 व्लॉग का सीरीज़ है, वो आप आई बटन पे क्लिक करेंगे आपको वो वीडियो मिल जाएगी। और लोहगढ़ जो कि अभी हमारा पेंडिंग रह गया, नेक्स्ट टाइम मैं उसको ज़रूर कवर करने वाला हूँ। तब तक मैं बने रहिए, खूब सारा प्यार दीजिए। Take care, bye bye.